हेलो फ्रेंड्स, आज बनाते हैं बहुत ही बढ़िया सा टेस्टी सा एक बिल्कुल डिफरेंट बर्गर। बहुत अमेजिंग है, कैसे बनेगा। यहाँ पर मैंने रिफाइंड ऑयल लिया है, उसमें मैंने डाले हैं खूब सारे गार्लिक को चॉप करके। जब इस पर हल्का सा इस तरह का गोल्डन रंग आएगा ना, तब हम इसमें डालेंगे चॉप करे हुए प्याज। गार्लिक को गोल्डन कलर आने तक आपको रोस्ट करना है मीडियम फ्लेम पर। फिर जैसे ही प्याज रोस्ट हो जाएँगे तब उसमें डालेंगे हम शिमला मिर्च है, टमाटर है। टमाटर के मैंने बीज अलग कर दिए हैं, वो डालेंगे। आप चाहे इसमें और कैप्सिकम डाल सकते हो, आप रेड येलो वाली डाल सकते हो। साथ में मैंने डाला है कॉर्न्स। आप इसमें जो मनचाही सब्ज़ी ना आप डालो, बड़ा अच्छा फ्लेवर आएगा। साथ में मैंने इसमें डाली है पिज़्ज़ा सॉस। आपके पास पिज़्ज़ा सॉस नहीं है, आप शेजवान सॉस डाल लीजिए, अमेजिंग फ्लेवर आएगा इस सॉस से। अभी थोड़े से ऑलिव्स डाले हैं, मुझे बहुत पसंद है ऑलिव्स, इसलिए मैंने डाले हैं इसमें। एक बड़ा अच्छा एक फ्लेवर सा आता है। अब थोड़ा सा सॉल्ट डालेंगे ताकि सब्जियाँ अच्छे से पक जाएँ। थोड़ी सी काली मिर्च और मज़ेदार फ्लेवर देने के लिए देखिए सब्जियाँ अच्छे से कुक कर लेंगे ताकि अच्छे से रोस्ट पक जाएँ और एक बढ़िया सा इनका टेस्टी सा अमेजिंग सा फ्लेवर निकल के आए। ठीक है, अब इसमें डाला है मैंने ऑरिगेनो। आप इसमें खूब सारा चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं। स्पाइसी आप अपने अकॉर्डिंगली कर। सब्जियाँ उधर पक रही हैं और अब यहाँ पर लिया है मैंने ये पनीर। पनीर को मैंने इस तरह से ना क्यूब्स फॉर्म में काटा है, देखिए इस तरह से। अब इसकी थोड़ी सी सीजनिंग करेंगे। इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक, ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स। ये देखिए, ये हमारे पनीर को ना बहुत अच्छा एक फ्लेवर दे देंगे क्योंकि इसकी फिलिंग ना हम उन सब्जियों में करने वाले हैं। एक चम्मच तेल ताकि अच्छे से पनीर के ऊपर इस सब मसाले की कोटिंग हो जाए। बस अब इसे हमने ना इस तरह से पाँच मिनट के लिए साइड में रख देना है। उधर पक सब्जियां भी पक जाएंगी और हमारा पनीर भी अच्छे से मैरिनेट हो जाएगा। पाँच मिनट बाद देखेंगे सब्जियां अच्छे से सॉफ्ट हो गई हैं, पक गई हैं। अब वो जो पनीर हमने मैरिनेट करके रखा था ना, वो हम इसके ऊपर डाल देंगे। अब इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे, सौते कर लेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर ही मैं सारी कुकिंग कर रही हूँ ये, तो आप भी मीडियम फ्लेम पर ही करिए। हाई फ्लेम पर सब्जियाँ जल जाने का डर रहता है, अच्छा फ्लेवर नहीं आता, इसलिए मीडियम फ्लेम बेस्ट रहता है कोई भी आप कुकिंग कर रहे हैं तो। लीजिए ये भी अच्छे से मिक्स हो गई। अब लिया है मैंने बर्गर बन, इसे बीच में से हम कट कर लेते हैं। बड़े स्टाइल के मार्केट में मिलते हैं ना बन, आजकल तो मिलेट वाले बन भी आ रहे हैं, जो कुछ ऐसे बन भी आते हैं जो ऑलरेडी कटे होते हैं, वीट बन है, जो आपको मिले आप वो लीजिए। अब इसके ऊपर ना मैंने लगाए हैं म्योनीज़। म्योनीज़ का फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा लगता है। मैंने दोनों साइड पे म्योनीज़ लगा लिया है। आपको कोई सी भी म्योनीज़ है, तंदूरी म्योनीज़ है, मिंट म्योनीज़ है, जो पसंद है आप लगा लीजिए। मैंने यहाँ पे एगलेस वाली जो नॉर्मल म्योनीज़ होती है वो लगाई है। अब इसके जो बेस वाला पार्ट होता है ना, ये बेस वाला, उसके ऊपर मैं रखूँगी जो हमने वेजिटेबल्स अभी कुक करी हैं वो रख देंगे। देखिए इसमें हम मैं टिक्की वगैरह कुछ नहीं बना रही हूँ। इस फिलिंग के साथ इसको मिलेगा एक बहुत ही ट्विस्ट और बहुत ही अमेजिंग सा फ्लेवर। ये थोड़ा आप एवरेज भरिएगा ताकि जब हम इसको बंद करें तो ये गिरे नहीं, तो बाइट लेते हुए भी गिरे नहीं, तो इसलिए उतनी ही मैं इसमें फिलिंग कर रही हूँ। देखिए सब्जियाँ आपस में अच्छे से रच गई हैं ना। अब इसके ऊपर डाल दिया है मैंने मोज़रेला चीज़। आप इसमें पनीर अलग से भी काट के डाल सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पर बस इसी तरह से ही डालूंगी। अब इसको बंद कर दिया दूसरे साइड से।
अब देख रहे हैं ना, अब इसके ऊपर वापस से मैं लगा रही हूँ पिज़्ज़ा सॉस, जो हमने बीच में डाली थी ना पिज़्ज़ा सॉस, शेज़वान सॉस जो है आपके पास वो, उसके ऊपर फिर से मोज़रेला चीज़ सॉस की वजह से ये इसके ऊपर चिपक जाएगा। ठीक है, ये देखिए दिखने में लग रहा है, नहीं नहीं अभी इसको और पकाएंगे हम, थोड़ा सा ऊपर डालेंगे हम ऑरिगेनो, ताकि हर बाइट में, हर बाइट में बहुत टेस्टी का फ्लेवर है। अब आपको एक पैन लेना है जो थोड़ा गहरा होता है उतना, क्योंकि इसके बीच में हमने ये रखना है अपना बर्गर, क्योंकि हमें इसको लिड को क्लोज़ करना है। क्लोज़ करते वक्त वो टच नहीं हो उसकी लिड को, इतना गहरा होना चाहिए। अब लो फ्लेम पर हमने इसे क्या करना है, इसे हमने तब तक कुक करना है जब तक ये जो चीज़ है ना वो मेल्ट ना हो जाए। अब इसे हमने घी तेल तो डाला नहीं है, तो अब क्या करेंगे, अब इसमें आप देख रहे हैं मैंने आधा आधा चम्मच ना मैंने डाला है पानी। पानी से क्या होगा, जब मैं इसका ढक्कन बंद करके रखूँगी ना तो इसमें स्टीम बनेगी और स्टीम से ये अंदर ही अंदर अच्छे से ये पक जाएगा, ये चीज़ मेल्ट हो जाएगा। बस देखिए जब पानी भी सूख चुका है और ये इसका चीज़ भी मेल्ट हो गया है। है ना अमेजिंग सा, दिखने में ही कितना टेम्पटिंग लग रहा है। एंड बिलीव मी ये है भी बहुत टेस्टी है, है ना। नॉर्मल वाले जो टिक्की वाले बर्गर हम खाते हैं उससे बिल्कुल हटके अमेजिंग फ्लेवर है। तो चलिए जल्दी से तैयार हो जाइए, बनाइए ये बर्गर और मेरे साथ आप भी इंजॉय कीजिए और कमेंट में मुझे लिख के बताइएगा आपको ये कैसा लगा। तो I hope you like the video, अच्छी लगी है लाइक एंड शेयर करना मत भूलेगा फ्रेंड्स एंड फैमिली में। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।